नमस्कार and I welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, Pakistan जो है वो इस समय पूरी तरीके से जल रहा है, ऐसा कहना बिल्कुल ठीक होगा। पूरी कंट्री में हम लोग देख रहे हैं कि हर जगह लग, लगभग हर ही स्टेट में जो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पीटीआई के सपोर्टर या फिर imran khan जो है उनके सपोर्टर। ये इमेज है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसमें कुछ लोकेशंस के बारे में लिखा है कि कहाँ कहाँ पे ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं। सबसे पहले तो इस्लामाबाद में जो पुलिस लाइन है एच इलेवन, वहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा है। रावलपिंडी में सदर बाजार और फिर पेशावर में किला बाला असार, उसके बाद लाहौर में लिबर्टी चौक, मुल्तान में नवाज शहर चौक और कराची में मिलेनियम मॉल जो है उसके सामने ये सब प्रोटेस्ट हो रहा है। और ये तो कुछ जगह हैं, इसके अलावा बहुत सी ऐसी जगह हैं Pakistan में जहाँ पर लोग सड़कों पर उतर आए हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और ये प्रोटेस्ट वायलेंट रूप भी ले ले रहा है। इवन कि आर्मी के जो हेडक्वार्टर्स है, आर्मी की जो कैंट वाला एरिया होता है या फिर कमांडर्स के जो बंगलो है, वहां पर भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और चीजें अब बहुत ही ज्यादा सीरियस हो चुकी है। एक तरीके से ऐसा कहा जा सकता है कि सिचुएशन जो है वो हाथ से निकलती जा रही है। सेक्शन 144 को लगा दिया गया है पूरे Pakistan में ही। सेक्शन 144 ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे इंडिया का आईपीसी का सेक्शन 144 है। ये कॉलोनियल लेगेसी की वजह से है, जो आप लोग को पता होगा कि असेंबल होने का जो राइट होता है वो छीन लेता है। उसके बाद इंटरनेट को शट डाउन कर दिया गया है पूरे Pakistan में। इस तरीके की भी न्यूज़ें आ रही हैं। और साथ ही साथ जो कोर्ट है Pakistan का, जो जुडिशरी है, शुरुआत में तो Islamabad High Court ने इस चीज़ को गलत बताया था कि इस चीज़ पे जो जितने भी सीनियर ऑफिसर्स हैं उनको असेंबल किया था, उनको समन भेजा था, लेकिन अब उसने भी इस अरेस्ट को लीगल ठहराया है। तो ये चीज़ दिखाती है कि जो कोर्ट होता है, जो जुडिशरी होता है, कभी-कभी वो भी बहुत ज़्यादा मजबूर हो जाता है। जुडिशरी को कोर्ट के अंदर ही घुस के मारपीट करना वकीलों के साथ और फिर imran khan को यहाँ से लेके जाना, इस चीज़ को इलीगल ठहराना पड़ा है। तो क्या कितनी मजबूरी रही होगी, कितना एग्रेसिव मोड में है Pakistan की आर्मी, Pakistan की मिलिट्री या फिर Pakistan की जो अथॉरिटी है इस समय, उसको कह लीजिए, इससे आप लोग समझ सकते हैं। और सबसे ज़्यादा लेटेस्ट न्यूज़ है जो वो ये आ रही है कि imran khan को दूसरे प्रोविंस में लेके जाया जा रहा है। लोगों का प्रोटेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा ना भड़क जाए इस वजह से। अब तक हज़ार से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है, एक पर्सन की डेथ भी हो गई है। ये सिचुएशन पूरे कंट्री में बनी हुई है। अब होता क्या है ना कि ये चीज़ सही है कि ऐसी जब भी प्रॉब्लम होती है तो लोग कुछ दिन प्रोटेस्ट करते हैं, फिर अपने अपने घर चले जाते हैं, सब कुछ शांत हो जाता है। और Pakistan की जो मिलिट्री है और Pakistan की जो गवर्नमेंट है वो ये चीज़ चाह भी रही होगी कि ये जो लोग हैं ये फटीग कर जाए, ये थक जाए और फिर अपने अपने घर चले जाए। लेकिन चांसेस ये भी है कि ये चीज़ आर्मी की जो सुप्रीमेसी है Pakistan में उसको ख़त्म भी कर दे। दरअसल देखो क्या है ना कि हाल में जैसा कि मैंने आप लोग को पिछली वीडियो में भी बताया, imran khan जो है वो इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर चुके हैं आर्मी को।
और आईएसआई को कि लोगों के अंदर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव, अभी भी बहुत ज़्यादा कहना ठीक नहीं होगा, लेकिन फिर भी एक तरीके से थोड़ा बहुत नेगेटिव व्यू जो है वो क्रिएट हो चुका है आर्मी को लेके। और आर्मी की भी कुछ रेपुटेशन है, अगर वो इतने ज़्यादा अटैक के बाद imran khan ने जो किए हैं आर्मी के ऊपर, उसके बाद imran khan का कुछ नुकसान नहीं कर पाती है, तो ये एक तरीके से हार हुई ना आर्मी के लिए। तो इसीलिए वो पूरी तरीके से इन पे क्रैकडाउन करने की कोशिश करेगी, या तो इनको लंबे टाइम तक जेल में रखने की कोशिश करेगी, या फिर इनका जो जुडिशरी प्रोसीडिंग है उसके थ्रू जो इलेक्शन होने वाला है उससे इनको डिस्क्वालीफाई करवा लेगी, या फिर कुछ और इस तरीके के स्टेप ये लेने की कोशिश करेगी। और बहुत ही एक्सट्रीम केस में चांसेस ये भी है कि imran khan की डेथ भी हो जाए, imran khan मार भी दिए जाए, तो उसकी भी चांसेस जो है वो बनी हुई है। लेकिन आर्मी की रेपुटेशन की बात मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखो एक टाइम था जब Pakistan में जो गवर्नमेंट हुआ करती थी उससे लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। इसीलिए जब आर्मी वहाँ पर टेक ओवर करती थी, जब मिलिट्री कू होता था, तो लोग सेलिब्रेट करते थे उसको, लोग आर्मी को अच्छा देखते थे, उनको एक तरीके से देखते थे कि ये हम लोग को बचाएगी, ये Pakistan को डूबने से बचाएगी। लेकिन आज वही लोग हैं जो इनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आर्मी के खिलाफ सड़कों पे उतर आए हैं। तो अगर ये चीज़ जो है इसमें imran khan वापस निकल आते हैं या imran khan बच जाते हैं, दोबारा लीडर बन जाते हैं Pakistan के, या फिर नहीं भी बनते हैं, आर्मी के खिलाफ पूरी तरीके से पब्लिक हो जाती है, तो चांसेस है कि आर्मी की जो सुप्रीमेसी है Pakistan में वो भी ख़त्म हो जाए। तो देखते हैं आगे क्या होता है, या फिर ये चीज़ जो है वो कुछ दिन तक चलती है, ये वायलेंस प्रोटेस्ट जो है कुछ दिन तक चलते हैं, उसके बाद सब कुछ शांत हो जाता है, या फिर ये लंबे टाइम तक चलता है और imran khan बच भी जाते हैं और नहीं भी बचते हैं तब भी ये जो प्रोटेस्ट है ये पूरी तरीके से एक तरह एक ऐसा समझ लो सिविल वॉर क्रिएट कर देती है Pakistan में, जिसके बाद मिलिट्री जो है उसकी पावर पूरी तरीके से ख़त्म हो जाती है। क्योंकि बहुत हद तक चांसेस है कि मिलिट्री को अब हार माननी पड़ेगी। मिलिट्री अब पहली बार की तरह टुक ओवर नहीं कर सकती, कू नहीं कर सकती, क्योंकि जैसे ये करेगी यूएसए और यूके ये अब इतना मजबूर हो चुके हैं अपनी इनकी जो हिस्ट्री है कि ये लोग अब इनको सपोर्ट नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे। इस चीज़ पे यूएसए, यूके और यूएन का जो स्टेटमेंट है वो भी आया है। यूएसए और यूके ने बात की है रूल ऑफ लॉ की, इन लोगों ने जॉइंट स्टेटमेंट दिया है, डेमोक्रेसी की बात की है कि डेमोक्रेसी इंश्योर होना चाहिए, और यूएन का कहना है कि Pakistan में ये चीज़ इंश्योर होना चाहिए कि हर जो वहाँ का लीडर है उसके साथ अच्छा ट्रीटमेंट हो। यूएसए और यूके आप लोग को पता होगा कि बहुत ही ज़्यादा टाइम से बहुत ही ज़्यादा क्लोज एलाई हुआ करते थे Pakistan के। इनने भी इस चीज़ में ये स्टेटमेंट जैसा कि मैंने आप लोग को बताया दिया है कि डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल जो है उसको अपहोल्ड होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश होना चाहिए, इस तरीके की बातें इनने की है। और साथ ही साथ यूके, यूएसए और कनाडा इन तीनों ने अपने लोगों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी भी रिलीज की है Pakistan के अगेंस्ट में कि Pakistan में इस समय जाना ठीक नहीं है, वहाँ पर जो पॉलिटिकल क्राइसिस है उसको देखते हुए। प्लस इसके अलावा आप लोग को बताऊं तो देखो ये चीज़ बहुत ज़्यादा सही है कहना कि Pakistan की हालत इस समय अफ्रीका के कुछ कंट्रीज से भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। अब Pakistan में इस समय इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो हम लोग जानते ही हैं, वहाँ का फॉरेक्स रिजर्व बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, कोई जल्दी आ भी नहीं रहा उनको मदद करने। इसका जो रीज़न है वो कुछ सर्कमस्टेंसेस की वजह से है, प्लस शरीफ गवर्नमेंट जो वहाँ पर है उनकी भी ख़राब नीतियों का भी इस पर असर है। लोगों का तो खासकर से यही मानना है कि जो गवर्नमेंट है इस समय शहबाज शरीफ की, उनकी वजह से ही है, वही लोग इन्फ्लेशन नहीं कंट्रोल करना चाहते हैं और इसके अगेंस्ट में कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। उसके अलावा पॉलिटिकल क्राइसिस जो है वो है ही, हम लोग ने देखा। साथ ही साथ Pakistan के लोगों को ये भी लगता है कि यूएसए ही उन पर रूल कर रहा है इनडायरेक्ट वे में। आर्मी के बारे में भी वो ऐसा सोचते हैं कि आर्मी बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करती है, इसीलिए उसकी उन लोग की हालत इस तरीके से है। साथ ही साथ किसी भी तरीके का स्टेबिलिटी आप लोग देखो ना पॉलिटिकल लेवल पे, तो Pakistan की हिस्ट्री में तो कभी भी नहीं रहा है। प्लस अभी हाल में ही इस तरीके की बातें भी चल रही थी Pakistan में कि Pakistan की जो मिलिट्री है वो सिर्फ Pakistan के लोगों के लिए स्ट्रांग है, Pakistan के जो खुद के लोग हैं उनके उन पे कोई एक्शन लेना हो इस तरीके से, उनका imran khan हो गए या फिर आम लोग भी हो गए, उनको मारना हो तो वो स्ट्रांग है। लेकिन रियलिटी में पाकिस्तानी आर्मी बहुत ही ज़्यादा वीक है। दरअसल इस तरीके की न्यूज़ आई थी कि पाकिस्तानी आर्मी के जो टैंक्स हैं उनमें बहुत ज़्यादा जंग लगे हुए हैं, कोई भी वेपन्स इनके तैयारी मोड में नहीं है। पाकिस्तानी आर्मी के फॉर्मर जनरल जो थे उनने ये कहा था पाकिस्तानी मीडिया को कि वो इंडिया के खिलाफ ज़्यादा उल्टा सीधा ना दिखाएं, क्योंकि आज के जो सिचुएशन है उसमें Pakistan रेडी नहीं है, तैयार नहीं है इंडिया से फाइट करने को, इतने हम कैपेबल नहीं है कि इंडिया से फाइट कर पाएंगे। तो ये चीज़ जो है, ये इन्फॉर्मेशन भी जब लोगों के पास गई तो उनका जो ट्रस्ट है आर्मी के ऊपर से, चाहे गवर्नमेंट के ऊपर से, वो और भी ज़्यादा कम हो गया। ये चीज़ एक डिसरिस्पेक्ट के लिए तरह होती है ना, ये चीज़ एक एम्बेरसमेंट की तरह होती है कि हमारी जो आर्मी है वो स्ट्रांग नहीं है। तो हर तरीके से, चाहे फिजिकल security, चाहे इकोनॉमिक security, चाहे पॉलिटिकल security, कुछ भी नहीं है इस समय Pakistan में। और इसीलिए Pakistan की ये जो बिगड़ती हुई हालत है ये बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है फ्यूचर में। चांसेस है Pakistan भी अफगानिस्तान की तरह ही बन जाए, और Pakistan में भी काफ़ी ज़्यादा टेररिस्ट ग्रुप है और Pakistan के पास तो न्यूक्लियर वेपन भी है, इसीलिए ये प्रॉब्लम जो है ये पूरे वर्ल्ड के लिए भी खतरनाक है। और देखो जल्दी मेरे को नहीं लगता यूएसए, यूके या फिर कोई भी कंट्री आने वाली है Pakistan की हेल्प करने, क्योंकि क्या हुआ था ना कि अभी Pakistan में फ्लड आया था तो आप लोगों को पता होगा कि Pakistan को बहुत ज़्यादा एड मिली थी वेस्टर्न कंट्रीज से, प्लस एफ सिक्सटीन जो Pakistan के उसके भी अपग्रेड करने के लिए यूएसए ने फंड किया था, Pakistan को पैसा दिया था। लेकिन उसके बाद भी हाल में ही एक वीडियो टेप रिलीज हुआ है जिसमें हिना रब्बानी खार जो Pakistan की फॉरेन मिनिस्ट्री में डेप्यूटी मिनिस्टर है, उनने चाइना से अच्छे रिलेशन को एडवोकेट किया था वेस्ट के अगेंस्ट में। तो ये चीज़ जब ये वीडियो रिलीज़ हुई तो ये यू, उन कंट्रीज़ के पास भी पहुंची, यूएसए यूके के भी पास पहुंची। तो इस चीज़ को भी देखते हुए मेरे को नहीं लगता ये लोग आएंगे हेल्प करने Pakistan को।
और हेल्प तो चलो दूर की बात है, एक तरीके से अगर आप लोग देखो तो ये पूरी सिचुएशन के लिए सबसे बड़ा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसकी होनी चाहिए, सबसे बड़ा जो इसका कारण है वो है यूएसए। यूएसए ना ही imran khan को हटाता, चीज़ बहुत टाइम से imran khan अलीज करते हैं, वो कहते हैं कि यूएसए की केयर टेकर गवर्नमेंट है जो इस समय Pakistan में रूल कर रही है, और ना ही ये जो सिचुएशन है ये क्रिएट होती। तो ये चीज़ एक और बार दिखाती है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है वो कितना ज़्यादा किसी कंट्री को नुकसान पहुंचा सकती हैं। इंडिया अगर मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूँ, अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग गवर्नमेंट नहीं होती इंडिया में, एक तरीके से क्लियर मेजोरिटी नहीं होती, कोलिशन गवर्नमेंट होती, तो इंडिया में भी बहुत ज़्यादा बवाल अब तक हो चुका होता, इंडिया में भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं रहने देती यूएसए। तो ये सब चीज़ें हैं। इसके अलावा आप लोग को बताऊं तो एक और न्यूज़ अभी हाल में ही आई है कि हमारी जो बॉर्डर security फोर्सेज हैं, जो बॉर्डर पे बाकी बीएसएफ भी और बाकी भी फोर्सेज हैं, वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा एक्टिव मोड में आ चुकी है, क्योंकि चांसेस है कि Pakistan की जो आर्मी है वो एक तरीके का वॉर क्राई दे, एक तरीके की कुछ इश्यूज क्रिएट करे यहाँ पर बॉर्डर पे, जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग जो हैं उनका अटेंशन यहाँ पर जाए और ये चीज़ फिर ये जो इशू इंटरनल इशू जो Pakistan का चल रहा है ये चीज़ शांत हो जाए। तो इस चीज़ का भी खतरा बना हुआ है। इसको देखते हुए हमारी जो बॉर्डर फोर्सेज हैं वो एक्टिव मोड में आ चुकी हैं, हर सिचुएशन पर नज़र रखा जा रहा है Pakistan के, ताकि ऐसा करने से Pakistan को रोका जाए फ्यूचर में। तो ये है पूरा वीडियो गाइज, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.